हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study With Mk channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे rajasthan patwari bharti 2019। 3835 पदों को यहाँ पर मंजूरी मिल गई है। इसका नोटिफिकेशन जल्द जारी हो रहा है। तो इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूँगा कि कम समय में आप किस प्रकार तैयारी कर सकते हैं और इसकी क्या योग्यता है और क्या योग्यता में बदलाव हुए हैं। तो दोस्तों, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे लाल बटन है उसको दबाकर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको यहाँ पर हर प्रकार की भर्ती की जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों, आप देख सकते हो ये आज के न्यूज़पेपर में ये खबर प्रिंट होकर आई है। और दोस्तों, यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हो, पटवारी के 3835 पदों पर भर्ती प्रक्रिया की तैयारी पूरी। ये अजमेर से खबर आई है। आप सभी को पता है दोस्तों, जो अपना राजस्व मंडल है वो अजमेर में ही है, तो वहाँ से ये खबर निकल कर आ रही है। इसमें साफ-साफ दे रखा है, भू राजस्व नियमों में कंप्यूटर दक्षता के लिए राजस्व व वित्त विभाग से मंजूरी के बाद विधि विभाग से जल्द जारी होगी अधिसूचना। अब दोस्तों, आप सभी को पता है कि जो 3835 पदों की भर्ती है, इसके लिए लगभग, अ, अ, दो तीन महीने पहले ही इसकी अधिसूचना वहाँ पर भेज दी गई थी वित्त विभाग को, तो वहाँ से मंजूरी भी मिल गई थी और राजस्व विभाग ने सभी जिलों के, अ, जो रिक्त पद है उनकी जानकारी भी प्राप्त कर ली थी। लेकिन दोस्तों, इसमें एक पेच फंस रखा था, जो गत 2015 की भर्ती थी उसमें जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होती है कंप्यूटर में आर एस सी आई टी की, यानी जो, अ, कोर्स होता है कंप्यूटर का, वो इसमें अलाउ था। और उसके साथ में इसमें जो एम टेक या बी टेक या अदर कोई, अ, कंप्यूटर, कंप्यूटर की डिग्रियाँ हैं वो जिसके पास थी वो विद्यार्थी भी इसमें अप्लाई कर रहे थे। तो इसके बाद जो इन्होंने नया संशोधन यहाँ पर जारी किया था, तो उसमें जो एम टेक, बी टेक और ये जितने भी कंप्यूटर की उच्च डिग्रियाँ हैं इनको यहाँ पर एलिजिबल नहीं माना था। तो उसके बाद हाई कोर्ट में लगभग यहाँ पर 300 रिटें लग गई थी दोस्तों। तो उसी योग्यता को यहाँ पर चेंज करने के लिए अभी ये प्रक्रिया चल रही है कि जो कंप्यूटर के अंदर सबसे कम, अ, योग्यता है, शैक्षणिक योग्यता आर एस सी आई टी, वही रखा जाए या जो एम टेक या बी टेक या, अ, उच्च श्रेणी की डिग्री है इनको भी शामिल किया जाए। तो इसी को लेकर मंथन चल रहा है दोस्तों। लगभग जो, अ, ये भर्ती है ये कंप्लीट अपने अंतिम चरण में चल रही है दोस्तों। आप यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हो, जो rajasthan भू राजस्व नियम 1957 है उसमें, अ, संशोधन जरूर, अ, किया जा रहा है। यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हो। और जो इसकी फैक्ट फाइल है वो देख सकते हो। प्रदेश में भी वर्तमान में 12,252 कुल स्वीकृत है पटवारी के पद और, अ, कुल कार्यरत कितने 8,718, यानी रिक्त पद यहाँ पर 3835 है। तो इस पे सारे रिक्त पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी दोस्तों। तो आप अगर जिस विद्यार्थी के पास आर एस सी आई टी का डिप्लोमा वो सॉरी सर्टिफिकेट है कंप्यूटर कोर्स का, वो बिल्कुल 100% इसके लिए एलिजिबल है दोस्तों।
ये तो रही दोस्तों कंप्यूटर से संबंधित इसी की जानकारी। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें कि जो शैक्षणिक योग्यता है यानी क्वालिफिकेशन कंप्यूटर के अलावा वो क्या मांगी गई है। जो पिछली भर्तियां होती थी दोस्तों उसमें लगभग ट्वेल्थ पास मांगी जाती थी, लेकिन दोस्तों अभी तक जहां तक जानकारी मिल रही है और इन्होंने पहले भी एक नोटिस जारी किया था कि अब की बार जो बीए यहाँ पर कर दी गई है। बीए मतलब दोस्तों किसी भी स्ट्रीम से आप ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है दोस्तों, वही विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकता है। परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं है, केवल पास इन्होंने यहाँ पर मांगा है दोस्तों। हो सकता है दोस्तों अब जो आगे का इनका संशोधित नोटिफिकेशन आए उसमें ये बता सकते हैं कि अपेयरिंग वाला स्टूडेंट भी इसमें अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता है। इसकी अभी तक कोई कंफर्म यहाँ पर जानकारी नहीं आई है दोस्तों। जल्द ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होने वाला है दोस्तों अक्टूबर के महीने में। और अक्टूबर के महीने में नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही दिसंबर या जनवरी तक ये इसका एग्ज़ाम प्रारंभ कर देंगे दोस्तों। जो अपना R S M S S B है यानी कर्मचारी चयन बोर्ड, वो इसका यहाँ पर एग्ज़ाम लेगा दोस्तों। तो आप इसकी तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि इसका सिलेबस थोड़ा सा अलग प्रकार का है। मैथ, हिंदी, ये इस प्रकार के प्रश्न इसमें आते हैं दोस्तों। तो आपको अपना सिलेबस अभी से देख के स्टार्ट कर दीजिए जिन भाइयों ने अभी तक तैयारी नहीं स्टार्ट की है। और दोस्तों यहाँ पर जो रजिस्ट्रार है राजस्व मंडल के, उन्होंने क्या बात कही है आप यहाँ पर देख सकते हो साफ साफ। पटवारी भर्ती के लिए नियमों में संशोधन डेढ़ माह पूर्व भेजे थे। विधि विभाग से संशोधन संबंधी अधिसूचना जारी होनी है। मंडल ने सभी जिलों से रिक्त पदों की सूचना एकत्रित कर ली है। संशोधन संबंधी अधिसूचना जारी होने के साथ ही भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तो दोस्तों निश्चित है सौ प्रतिशत ये भर्ती इसी वर्ष यानी 2019 के अंदर ही ये आएगी दोस्तों, कोई इसमें डिफरेंस नहीं है। और अक्टूबर के अंदर इसके जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियल वो आ रहा है दोस्तों। तो उसमें दोस्तों हो सकता है आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है उसमें थोड़ी सी ढील दे सकते हैं दोस्तों कि अपेयरिंग वाले स्टूडेंट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और कंप्यूटर में जो M B M tech B tech ये भी कर रखे हैं, इनको भी यहाँ पर ये मंजूरी दे दे दोस्तों। तो ये इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद ही ये जानकारी पूरी यहाँ पर साफ हो जाएगी दोस्तों। अभी तक जो प्रक्रिया है वो आपको मैंने बता दी है। R S C I T और आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तो बिल्कुल दोस्तों आप इसके लिए एलिजिबल हो। और बाकी स्टूडेंट भी एलिजिबल है दोस्तों। अभी आपको ये नहीं सोचना है कि मैं, मेरे पास R S C I T नहीं है तो मैं नहीं कर सकता हूँ। दोस्तों अभी भी आपके पास समय है, आराम से आप R S C I T का कोर्स कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो उसके लिए, और एग्ज़ाम दे के आप इसमें आराम से फॉर्म भर सकते हो। बहुत ही अच्छी ये भर्ती आ रही है दोस्तों, काफ़ी पदों पर भर्ती आ रही है, तो आराम से तैयारी कीजिए। कम समय में आप आराम से तैयारी कर सकते हो। इसका सिलेबस देखिए, सिलेबस किस प्रकार का है, कैसे पढ़ना है, कौन-कौन से टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, पुराने वर्षों के पेपर देखिए। और जल्द ही अपने इस चैनल पर दोस्तों इसकी तैयारी प्रारंभ करवाई जा रही है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी आपके सवाल है नीचे कमेंट बॉक्स में आप टाइप कर सकते हो, उसका तुरंत जवाब देने की कोशिश करेंगे दोस्तों। और rajasthan police के लिए भी यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, उसका भी आप लाभ उठा सकते हो सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी काफ़ी अच्छी लगी होगी दोस्तों। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे एक और लेटेस्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।